चंद्रमा पर चंद्रयान के सफल लेंडिंग करने के बाद परियतन नगर मसूरी में जमकर जश्न मनाया गया और सिवजी की आरतिकर मिच्ठान वितरित किया गया इस आफसर पर श्री राधा कृष्ण मंदिर सभागार में चंद्रयान के सफल लेंडिंग को लेकर स्क्रीन पर सीधा प्रसारन किया गया जिसमें सैकडों की संख्या में लोग मौजूद रहे वही सहर के मुख्य बाजार, लंडौर बाजार में भी व्यापारियोंक ने जमकर आतिश बाजी की और एक दूसरे को मिठाई खिलाकर चंद्रयान के सफल लेंडिंग की बढ़ाई थी इस अफसर पर मसूरी व्यापार मंडल अध्यक्ष रजट अगरवाल ने वैग्याने को का आभार व्यक्त करते वे कहा कि आज भारत का विश्व में अगला स्थान बन गया है इस अफसर पर महिलाओं ने भी चंद्रयान की सफल लेंडिंग पर चमकर जशन बनाया और एक दूसरे को चंद्रयान के सफल लेंडिंग के बधाईयां दी मसूरी से समवाद आता अजीत कुमार के रिपोर्ट दैनिक भासकर आज को भी इतियास में आने वाली पीड़ों के लिए आज के युवा बीड़ी के लिए और जिन लोगों ने इसमें अपना इतना योगदान दिया है उन लोगों को बहुत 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 शर्षत नमन धन्यवाद कि इतना अच्छा कादेवाज हुआ है भारत एक नई विकास की ओर चल पड़ा है और यह विकास भारत को नई उचाईयों पर ले जाएगा आने वाला समय हमें हमारे भुच्चों के लिए एक बहुती सुनहरा बविश्य हो थाबित होगा और इसके द्वारा भारत की च्छवी है पूर्ण ग्रूप से पूरे विश्व में अलग सुनहरा सब्दों से लिख को भी हासिल करेगा आओ तुम गया हो जी मैं सुष्मा रावत क्या कुछ कहना चाहेंगी आज है वो बारत में मेरे समस्त देशवासियों को सरपतम इसकी शुब कामना देना चाहूंगी हार्दिक शुब कामना है कि आज इतिहास रच दिया हमारे विक्रियां थारी चंद्र विक्रियां नहीं कर सकते निशब्द हैं हम यह हमारे देश ने इतना बड़ा इतिहास रच दिया है जो कि स्वर्णाक्षरों में अंकित होगा और क्या कहते हैं हुली और दिवाली से कम नहीं जी बिल्कुल आज हमने एक साथ मना दिये आज के दिन और यह देखिए कि हमार जो चंद्रियांत्री है वो चांद के उस छेत्र में उत्रा है वहां लेंड के उसने जहां पर साउथ पोल जहां पर कोई दूसरा देश आज तक जिसने कोशिश भी नहीं किती जो अंधेरे से ढखा रहता है जहां पर इतनी ठंड़ा कि माइनस ढ़ाई